Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने iqoo Z7 के फ़ोन में 5G network setting कैसे करोगे। तो 5G network setting कर देंगे तो आपके फ़ोन में 5G internet चलना चालू हो जाएगा। 5G activate आपको कैसे करना है चलिए आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को नेटवर्क एंड इंटरनेट नाम से ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही इस ऑप्शन पे क्लिक करते हो आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। SIM card and mobile network का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। या आप दोस्तों ऊपर जो नोटिफिकेशन पैनल को स्लाइड करके भी यहाँ पे आ सकते हो। सिम का ऑप्शन है, देख सकते हैं, हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आ जाते हैं। अगर आपके फ़ोन में कुछ अलग इंटरफेस है, नहीं शो हो रहा है तो आप डायरेक्ट आना चाहते हो, मोबाइल डाटा का ऑप्शन है ऊपर की साइड, आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करना है, यहाँ पे आ जाएंगे। सिम का ऑप्शन है, आपको सिम के ऑप्शन पे क्लिक करना है, सिम वन सिम टू जिस पे भी क्लिक करना है उस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ आपको चीज़ें करनी है, सेटिंग करनी है। जैसे कि यहाँ पे आप डाटा रोमिंग अगर बंद है तो इसको ज़रूर ऑन कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे मिलता है प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का ऑप्शन, आप लोग देख सकते हो प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का ऑप्शन है। इस पर जब आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे आपके फ़ोन में यहाँ पे फोर जी पर ये सेट रहेगा। तो आप लोगों को यहाँ पे फाइव जी पर सेट करना है। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन है फाइव जी का, पहले हम यहाँ पे फाइव जी पर सेट करेंगे। फाइव जी पर सेट करने के बाद आपको यहाँ पे और थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पे फाइव जी सेट हो गया। और एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं राइट साइड कॉर्नर में थ्री डॉट दिखेगा, थ्री डॉट पे क्लिक करके रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर देंगे ताकि यहाँ पे कोई प्रॉब्लम रहेगी वो सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों आप अपने फ़ोन में वोल्टी कॉल है, इसको भी ऑन करके रख सकते हो। अब आपके फ़ोन में 5G internet चलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर फिर भी आपको 5G नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब जो सिम आप यूज कर रहे हैं उन उस सिम का जो 5G network आपके एरिया में नहीं है जहाँ पे आप अपना नेट चला रहे हो। तो 5G network आपके एरिया में है या नहीं गूगल पे चेक कर सकते हो।